भिंडी की सब्जी तो आपने बहुत बार खाई होंगी, लेकिन क्या इस तरह से मसालेदार भिंडी की सब्जी खाए हैं? नहीं तो चलिए बनाते हैं आज हम लोग मसालेदार भिंडी की सब्जी। मेरे चैनल chef Laxmis food में आपका स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। मसालेदार भिंडी की सब्जी बनाने के लिए हम लोग लिए हैं ये करीब 250 ग्राम के करीब भिंडी है। आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप 250 ग्राम के करीब भी लोगे तो कम से कम दो से तीन लोगों के लिए आराम से हो जाता है। तो ये मैंने भिंडी ली हूँ। भिंडी को अच्छी तरह से धोकर पोंछ ली हूँ, क्योंकि भिंडी को पोंछना ज़रूरी है एक कॉटन के कपड़े से। तो ये हम लोग भिंडी को धोकर पोंछ लिए हैं। उसके बाद में क्या करना है, इनको कट करना है। तो कट कैसे करना है, एक भिंडी ले, उसके जो सामने का पोर्शन है उन्हें कट करें और पीछे का पोर्शन जो है ना उनको कट करें, मतलब कि थोड़ा सा। उसके बाद में बीच से एक चीरा मारे, देखिए इस तरह से चाकू की सहायता से। इसी तरह से बाकी की जो भिंडी है ना उन्हें भी कट कर ले। देखिए आप देख सकते हैं मैं सारे भिंडी को जो है ना वो कट कर ली हूँ। उसके बाद में हम लोग एक मसाला तैयार करेंगे। तो मसाला तैयार करने के लिए मैंने ली हूँ टमाटर, प्याज, लहसुन और अदरक। तो इन सब की क्या, इन सबको क्या करेंगे, अच्छी तरह से भून लेंगे। उसके बाद में इसकी पेस्ट तैयार करेंगे। तो भूनने के लिए गैस में कढ़ाई रखें, कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर लें। गर्म कढ़ाई में तेल डालना है, कम से कम एक से एक टेबल स्पून के तेल डालें। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने दें। गर्म तेल में हम लोग जो टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन लिए हैं ना, तो वो टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक, लहसुन को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हाई मीडियम गैस में इन्हें कम से कम दो से तीन मिनट अच्छी तरह से भून लेना है। इन्हें तब तक भूनना है जब तक कि ये हल्का ब्राउनिश ना आते, ना आ जाए, हल्का भूरा ना आ जाए, तब तक इन्हें अच्छी तरह से भूनना है। तो आप देख सकते हैं हमारी जो प्याज है वो हल्का सा भूरा हो गया है। उसके बाद में क्या करना है, इन्हें निकाल ले और ठंडा होने दें। उसके बाद में इसी कढ़ाई में क्या करना है, कम से कम एक से दो टेबल स्पून के करीब तेल डालें और तेल को ना अच्छी तरह से गर्म होने दें। गरम तेल में हम लोग जो भिंडी को कट करके रखे हैं ना, तो वो भिंडी को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए, मतलब कि भिंडी को अच्छी तरह से भुनना है हमें हल्का सा ब्राउन होते तक। तो ये जो हमारी भिंडी है वो भून रही है। जब तक कि हमारी जो भिंडी है वो भून रही है तब तक हम लोग क्या करेंगे, पेस्ट तैयार करेंगे टमाटर, प्याज वगैरह की। तो ये पेस्ट जो है वो हमारी तैयार हो गई है। हमारी भिंडी भी पक गई है। देखिए आप देख सकते हैं हल्का ब्राउन हो गया है, मतलब कि हमारी जो भिंडी है वो अच्छी तरह से पक गई है। उसके बाद में क्या करना है, भिंडी को निकाल लें और इसी कढ़ाई में फिर से तीन से चार टेबल स्पून के करीब तेल डालें। तेल को अच्छी तरह से गर्म होने दें। गर्म तेल में हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा डालें और इसमें ही हम लोग जो पेस्ट तैयार किए हैं ना, तो वो पेस्ट को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पेस्ट को जो है ना वो हमको अच्छी तरह से भुनना है। तो कम से कम दो से तीन मिनट पेस्ट को जो है ना वो अच्छी तरह से भून लें। देखिए इस तरह से भूनना है। हमारी जो पेस्ट है वो अच्छी तरह से भूनकर हो गया है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही स्वादानुसार नमक डालें, लाल मिर्च पाउडर डालें और हल्दी पाउडर डालें और फिर से सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम दो से तीन मिनट फिर से इन्हें अच्छी तरह से भून लें। तो हमारे जो मसाले हैं देखिए आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है और ये अच्छी तरह से भून चुकी है। उसके बाद में क्या करना है, हमारी जो भिंडी है हम लोग फ्राई करके रखे थे या तल के रखे थे तो वो भिंडी को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें कम से कम एक से दो मिनट भिंडी और मसाले को अच्छी तरह से पका लें। हमारी जो भिंडी है और मसाला है जो है ना अच्छी तरह से पक गए हैं, देखिए आप देख सकते हैं। उसके बाद में क्या करना है, आप चाहे तो ये जो भिंडी वाले मसाला है ना तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं या फिर इसकी ग्रेवी बनाकर सब्ज़ी भी बना सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, इसकी ग्रेवी मतलब कि ये जो सब्ज़ी है ये ग्रेवी वाली बना रहे हैं तो इसमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डालें। आप अपने हिसाब से मतलब कि आपको जितना ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से आप पानी डालें। तो मैं कम से कम एक गिलास के करीब पानी डाल रही हूँ, आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी डाल सकते हैं। तो पानी डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें कम से कम दो से तीन मिनट अच्छी तरह से पका लें। दो से तीन मिनट हो गया है। हमारी जो सब्ज़ी है देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से पकी है और ये जो सब्ज़ी है ना गाढ़ा भी हो गया है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही हम मैं गरम मसाला डाल रही हूँ। आप चाहे तो गरम मसाला को स्किप भी कर सकते हैं, बिना गरम मसाले की भी ये जो सब्ज़ी है ना उसको बना सकते हैं। मैं कम से कम हाफ टेबल स्पून के करीब गरम मसाला डाल रही हूँ। गरम मसाला डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए फिर से एक मिनट पका लें। उसके बाद में इसमें ही बारीक कटी हुई हरी धनिया डालें। आप चाहे तो हरी धनिया को भी स्किप कर सकते हैं। हरी धनिया डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए फिर से एक मिनट इन्हें पका लें। एक मिनट हो गया है, गैस बंद कर दें। और ये जो सब्जी है ना इन्हें गर्मा गर्म ही आप चावल के साथ में, रोटी के साथ में, पूड़ी के साथ में या पराठे के साथ में खाने के लिए सर्व कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इस तरह से बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस मसालेदार भिंडी की सब्जी बनाए, खाएं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप अपना कीमती वक्त निकाल कर मेरे वीडियो को देखें, इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.